हूँ। हाँ तो मैंने अभी जो स्टेप्स बताए थे डेटा क्लीनिंग राइट तो डेटा क्लीनिंग के बारे में आप थोड़ा समझते हैं। देखो डेटा क्लीनिंग भी अभी चार स्टेप्स और डिवाइडेड है। तो ये चार स्टेप्स में क्या है? रिमूविंग अनवांटेड ऑब्जर्वेशंस जैसे डुप्लीकेट थिंग्स या इररिलेवेंट वैल्यूज़ मिसिंग डेटा इसको हमें हटाना है structural error solving outlier management ये चारों चीज़ों के बारे में अभी थोड़ा समझते हैं, ठीक है? तो सबसे पहले हम समझते हैं रिमूविंग अनवांटेड इंफॉर्मेशन तो अब ज़ाहिर सी बात है कि हमारा जो टारगेट है, वो डायबिटिक पेशेंट है मतलब वो डायबिटीज़ है कि नहीं है, ये हमें बताना है। इंडिपेंडेंट वेरिएबल में रेनफॉल आ गया। अब ज़ाहिर सी बात है कि रेनफॉल जो है, वो किसी को डायबिटीज़ दे रही है। <laughs> That doesn't make sense right है ना? कि मतलब बारिश हो रही है, भाई उसको डायबिटीज़ हो गया। तो ये कभी भी मशीन लर्निंग जब तुम मॉडल ट्रेन करोगे, तब आ, ऐसे वेरिएबल्स को तुम्हें निकालना बहुत ज़रूरी है। और मैं तुम्हें एक फन फैक्ट बताता हूँ। हम लोग एक प्रोजेक्ट कर रहे थे और मतलब हैकेथॉन सुना है तुम लोगों ने? पांची हिमांशी? हैकेथॉन्स होते हैं ना? हेलो?
अ, शायद सर।
तो हैकेथॉन में बेसिकली एक प्रॉब्लम स्टेटमेंट दी जाती है कि तुम एक कुछ बनाओ हॉस्पिटल के लिए कोई एप्लीकेशन बनाओ या फिर ए, मतलब हेल्थ केयर हो गया then घर के मतलब होम्स के लिए फॉरेस्ट के लिए मतलब ऐसे एक प्रॉब्लम स्टेटमेंट दी जाती है और उसमें कंपटीशन में लोग पार्टिसिपेट करते हैं। तो उसमें मैंने किसी एक का देखा था वो लोग क्या कर रहे थे उन्होंने एक मॉडल मस्त ट्रेन किया। वो मॉडल था कि पेशेंट को हार्ट अटैक आएगा कि नहीं आएगा। उनका आइडिया बहुत सही था उन्होंने ऐसे बहुत सारे इंडिपेंडेंट वेरिएबल्स लिए। उसमें एक चीज थी उसमें ये चीज थी कि फॉर एग्जांपल वो डेटा जो उठाए थे उसमें टाइम कि वो कब डेटा लिया गया था वो टाइम था ठीक है? उन्होंने उस टाइम को भी यूज़ कर लिया अपने डेटा में। मतलब जैसे फॉर एग्जांपल किसी का I think जब एक्स मतलब क्या बोलते हैं uh, उनका जब एवेल्युएशन हुआ या फिर उनका uh, जो भी चीज़ होती है उसमें टाइम दिया हुआ था कि इनका टेस्ट हुआ था इतने बजे। तो वो टाइम को उन्होंने यूज़ करके एक मशीन लर्निंग मॉडल बनाया एंड they were finding कि टाइम जब बढ़ रहा था तो उस पर्सन को हार्ट अटैक है। अगर टाइम मतलब जैसे मान लो दोपहर का समय तो वो पर्सन को हार्ट अटैक आ जाएगा मतलब उसको हार्ट अटैक है और नहीं है तो उसको नहीं है। तो that doesn't make sense क्योंकि टाइम से वो कैसे रिप्रेजेंट कर सकता है। तो कभी कभार ऐसी चीज़ें भी मशीन सीख लेती है, बकवास सी चीज़ें जो हमें हटाना ज़रूरी है, ठीक है? तो ऐसी चीज़ों, ऐसे कॉलम्स को तुम्हें हटाना Is important. पर इस, हम आगे और भी पढ़ेंगे कि ऐसे कॉलम्स को निकाला कैसे जाए, ठीक है। पर ये कुछ ऐसे कॉमन सेंस लगा के हमें ऐसे कुछ कॉलम्स को हटाना है, ठीक है। दूसरा है कि मान लो तुम्हारे रोज और कॉलम में नल वैल्यूज है, यानी वो वैल्यूज मिसिंग है या उसमें एन एन लिखा हुआ है, तो अब जाहिर सी बात है कि ये डेटा जब तुम फीड करोगे ये तो किसी काम का नहीं है, ये रो किसी काम की नहीं है, ये कॉलम किसी काम की नहीं है, तो तुम पूरा का पूरा रो या कॉलम हटा दो। तो अब इसको कैसे हटाया जाए देखते हैं। तो ये मान लो मैंने एक डेटा सेट लिया हुआ है, ठीक है, ये मैंने खुद से बनाया है एक डेमो डेटा, ओके। इसमें क्या है, कंपनी है गूगल, अमेज़न, इन्फोसिस, डायरेक्ट, ठीक है, एज दी हुई है, नेटवर्थ दिया हुआ है, फाउंडर दिया हुआ है, हेडक्वार्टर्स दिया हुआ है। अब यहाँ पे तुम देख पा रहे होगे फाउंडर में कोई वैल्यू ही नहीं है, तो ये हमें किसी काम का नहीं है, तो हमें ये कॉलम को हटाना है। तो इस कॉलम को कैसे हटाएँगे, हम इस कॉलम को सबसे पहले तो फाइंड आउट करते हैं कि नल वैल्यूज हैं कि नहीं है, क्योंकि देखो ये जो डेटा है ये तो तुम्हें देखने से पता चल रहा है ना कि नल वैल्यूज है। मान लो बीस हजार कॉलम है, बीस हजार रो है और बहुत नीचे नीचे नल वैल्यूज हैं, तुम्हें तो दिखेगा नहीं, तुम बोलोगे नल वैल्यूज तो है ही नहीं इसमें। तो उसको निकालने के लिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कोड है। हम क्या करते हैं, हम लिखते हैं जो डेटा फ्रेम है dot is null dot any, मतलब ये बताते हैं कि क्या कोई नल वैल्यूज हैं, क्या यहाँ पे नल वैल्यूज हैं। तो ये क्या करेगा, हर एक कॉलम के सामने ट्रू या फॉल्स दे देगा। तो इसका मतलब क्या है कि नेटवर्थ में नल वैल्यूज है, इसका मतलब ट्रू। वैसे ही फाउंडर के सामने ट्रू लिखा हुआ है, मतलब नल वैल्यूज हैं, पर एज और कंपनी में नल वैल्यूज नहीं है। तो तुम ऊपर देख सकते हो टेबल में भी कि एज और कंपनी में कोई नल वैल्यूज नहीं है, और मेरे टेबल में अभी सिर्फ चार ही वैल्यूज हैं। तो तुम देख रहे होगे इन दोनों कॉलम में नल वैल्यूज नहीं है, पर बाकी सब में नल वैल्यूज है। तो तुम्हें एक आइडिया पता चल जाएगा कि कौन से रो में नल वैल्यूज हैं और कौन से रो में नल वैल्यूज नहीं है। अब दूसरा चीज, हमें ये भी पता होना चाहिए कि कितनी वैल्यूज हैं। एक सेकेंड ना, give me one second Deepanshi and Himanshi. या सॉरी फॉर that. हाँ, तो आ, क्या ये एनी जो है आ, वो हमें बता रहा है कि क्या नल वैल्यूज हैं कि नहीं है, तो ट्रू और फॉल्स उससे हमें पता चलता है, ठीक है। डॉट सम क्या करेगा, सम करेगा कि वो बता देगा कि कितनी वैल्यूज नल है। तो तुम देख पा रहे होगे नेटवर्क में दो नल वैल्यूज हैं, फाउंडर के पास चार नल वैल्यूज हैं और हेडक्वार्टर कंट्री में एक नल वैल्यू है। तो ये दो इंपॉर्टेंट कोड्स हैं तुम्हें पता लगाने में कि ये आ, कितने नल वैल्यूज हैं, ठीक है। इसमें कोई डाउट दीपांशी?
सर फिर किसी भी डेटा को प्री प्रोसेस करने करते समय पहले नल वैल्यूज निकालना कंपलसरी है?
ऑफ कोर्स, क्योंकि जाहिर सी बात है, मान लो बहुत सारी नल वैल्यूज हुई तो तुम्हारा आ, मतलब वो तो बहुत यूजलेस वैल्यूज हुई ना, इनको हमें हटाना जरूरी है। तुम्हारा डेटा कंप्लीट होना चाहिए। तो first step is to remove the null value. तो तुम देख पा रहे होगे कि डेटा क्लीनिंग में भी फर्स्ट स्टेप जो है वो क्या है, रिमूविंग अनवांटेड ऑब्जर्वेशन, इसमें है वो वैल्यूज जो कि डुप्लीकेट है या फिर नल वैल्यूज। तो ये सारी चीजों को हमें हटाना जरूरी है, ठीक है।
Yes sir.
तो सबसे पहला स्टेप यही है कि तुम देखते हो कि नल वैल्यूज हैं कि नहीं है। ओके, तुम कैगल में जाना, बहुत सारे लोगों ने यही किया हुआ है, वो पहले नल वैल्यूज, आउटलायर्स, ये सारी चीजें हटाते हैं, ठीक है। तो इससे हमें पता चल जाएगा कि तुम्हारे डेटा में कितनी नल वैल्यूज हैं, ठीक है। तो डॉट एनी और डॉट सम ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है, ठीक है। अब आ, निकालें कैसे, तो ये होता है df dot drop N A. Drop N A का मतलब एन ए वैल्यूज हटा दो, ठीक है। इसमें बहुत सारी वैल्यूज होती है, मतलब axis, how, thresh, subset, in place, इनको तुम डालो ना डालो तुम पे, तुम्हारे ऊपर है, ठीक है। अब मैं हर एक वैल्यू के बारे में थोड़ा समझाता हूँ। एक्सिस को अगर तुमने जीरो कर दिया, ये बहुत इंपॉर्टेंट कोड है ना, ठीक है। एक्सिस को अगर तुमने जीरो कर दिया मतलब तुम्हारा रो जो है वो हट जाएगा। एक्सिस को तुमने वन कर दिया, तुम्हारा कॉलम जो है वो डिलीट हो जाएगा। इसका मतलब क्या है, let's see. ये हमारा डेटा सेट है, तुम देख पा रहे होगे, ये हमारा डेटा टेबल है। मैंने क्या किया, df demo dot drop N A, ये लेफ्ट वाला तुम देखो, एक्सिस इक्वल टू जीरो, तो जिस जिस रो में अगर एक भी वैल्यू उसको नल मिल गई, एक भी वैल्यू उसको नल मिल गई, वो उसको हटा देगा। तो तुम देख रहे होगे हर एक रो में नल वैल्यू है, जैसे जीरो में एक नल वैल्यू मिल गई उसको, वन के पूरे रो में तीन नल वैल्यूज मिल गई उसको, टू के रो में तीन, दो नल वैल्यूज है और थर्ड वाले में एक नल वैल्यू, तो ये सब कुछ हटा दिया, ठीक है। अभी हम समझते हैं कि ये क्या करता है फंक्शन, बाद में समझेंगे कि इसको यूज कैसे करना है अच्छे से। मान लो अब मैंने यहाँ लिखा df demo dot drop N A axis equal to one, तो कोई भी कॉलम में अगर एक भी एन ए वैल्यू मिल गई तुमको तो वो कॉलम को हटा देगा, इजी। तो यहाँ पे तुम देख पा रहे हो कंपनी एज में तो कोई वैल्यूज थी नहीं, फाउंडर, हेडक्वार्टर्स और नेटवर्थ में थी, तो तुम्हारे पास जो डेटा बचा वो होगी कंपनी और एज, ठीक है। इसमें कोई डाउट कि एक्सेस को कैसे यूज कर रहे हैं, कोई doubt Deepanshi, Himanshi?
No sir.
No.
ठीक है। अब थोड़ा बात करते हैं हाउ के बारे में। ये एक्सेस के बारे में समझ में आ गया, अब हाउ के बारे में थोड़ा समझते हैं। हाउ का क्या है मतलब, मान लो मैंने लिखा है एनी या मैंने लिखा ऑल, तो एनी का मतलब अगर रो या कॉलम में कहीं भी आ, मतलब कोई भी नंबर का एन ए वैल्यूज मेरे को मिल जाए, मतलब वन भी हो सकता है, एक नल वैल्यू भी हो सकती है, टू नल वैल्यू भी हो सकती है, थ्री भी नल वैल्यू हो सकती है, कोई भी नल वैल्यू मिल जाए रो और कॉलम दोनों में से कोई भी एक, और वो तुम चूज करते हो एक्सेस को यूज करके, तो वो डिलीट कर देगा। अब जाहिर सी बात है तुम लेफ्ट वाला देख पा रहे होगे, ये बहुत ही सिमिलर है जो मैंने अभी पढ़ाया। अभी मैंने क्या दिया, df demo dot drop N A axis equal to one, तो ये क्या कर रहा था, कॉलम में अगर एक भी नल वैल्यू मिल गई तो वो डिलीट कर रहा था। ये सेम चीज करेगा, एनी का मतलब एक भी उसको वैल्यू मिल गई वो डिलीट कर देगा, ठीक है। अब तो ये तभी दोनों का रिजल्ट सेम है क्योंकि मैंने एक्सेस इक्वल टू वन किया है। मान लो मैं एक्सेस इक्वल टू जीरो करता ना यहाँ पे, तो क्या होगा, ये सेम चीज देगा मेरे को जो मैंने पहले बताया था। क्या देगा, कोई भी वैल्यू मिल जाए, अब यहाँ पे तो हर एक रो में एक एक नल वैल्यू थी, वो डिलीट कर देगा, ठीक है। वैसे ही मान लो ऑल का मतलब क्या है कि सारी वैल्यूज नल होनी चाहिए तभी वो डिलीट करेगा। अब यहाँ पे तुम देख पा रहे होगे, अ, मैंने एक कॉलम चूज किया एक्सेस इक्वल टू वन डाल के, तो कॉलम्स वाले को ही डिलीट करेगा ये, और सारी वैल्यूज नल होनी चाहिए, तो फाउंडर में तुम देख पा रहे होगे सारी वैल्यूज नल है, तो वो फाउंडर को डिलीट कर देगा, ठीक है। तो इतना समझ में आया कि एनी मतलब क्या होता है और ऑल का मतलब क्या होता है। इसमें कोई doubt Deepanshi, Himanshi?
No sir.
Clear sir.
Okay, अब बात करते हैं थ्रेश की। थ्रेश क्या होता है, इसको बोलते हैं थ्रेशोल्ड वैल्यू। ओके, अब इसके बारे में थोड़ा समझते हैं। थ्रेशोल्ड वैल्यू में हम एक नंबर डालेंगे और ये नंबर पता है क्या होता है, नल वैल्यूज के लिए नहीं है। देखो यहाँ पे कंफ्यूज हो जाते हैं लोग, ये नल वैल्यूज के लिए नहीं है। तुम बोल रहे हो कि एन नंबर ऑफ ऐसे वैल्यूज होना चाहिए जो नल नहीं है। मतलब मैं यहाँ लिख भी देता हूँ और तुम लोग भी लिख लो अगर तुम चाहो तो। एन का मतलब होता है कि N values will not be null. इसका मतलब क्या होता है देखते हैं। तो देखो मेरे पास ये कॉलम ये है, मेरे पास एक्सेस को मैंने सब में वन किया है तो मतलब कॉलम से ही डिलीट करेगा। मैंने थ्रेश की वैल्यू थ्री रखी है, तो देखना क्या हुआ कि मेरे डेटा में हर एक कॉलम में तीन वैल्यूज तो होनी ही चाहिए जो नल नहीं है। तो इसको थोड़ा ध्यान से समझते हैं। यहाँ पे हमारा फाउंडर नहीं है और नेटवर्थ नहीं है। ऐसा क्यों नहीं है? क्योंकि फाउंडर में तुम देखोगे एक भी वैल्यू नहीं है जो नल नहीं है, सारी वैल्यूज नल है, तो ये इसके अंदर आ नहीं रहा। तीन होनी चाहिए पर यहाँ तो जीरो है, समझ पा रहे हो? नेटवर्थ में दो ही है वैल्यू, तीन सौ और वन पॉइंट थ्री, तीन वैल्यू नहीं है, तो नेटवर्थ उसने हटा दिया। मान लो मैं थ्रेश की वैल्यू टू रखता हूं, यहाँ पे नेटवर्थ आ जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे दो वैल्यूज ऐसी हैं जो नल नहीं है। तो तुम समझ पा रहे होगे यहाँ पे तीन सौ और वन पॉइंट थ्री है, तो ये दो में आ गया, तो थ्रेशोल्ड वैल्यू टू, तो ये नेटवर्थ भी यहाँ पे आ गया। मान लो मैंने थ्रेशोल्ड की वैल्यू जीरो रखी, इसका मतलब कि मेरी आ, मतलब जीरो या जीरो से ऊपर आ, मेरी आ, मतलब not null values होनी चाहिए तो वो एक्सेप्ट कर लेगा। तो यहाँ पे फाउंडर क्यों आ गया? क्योंकि यहाँ एक भी ऐसी वैल्यू नहीं है जो नल नहीं है। समझ पा रहे हो? इतना समझ में आया? इसमें थोड़ा डाउट होता है। कोई डाउट आ रहा है तुम दोनों को?
सर जीरो में।
जीरो में। देखो जीरो में क्या मतलब है कि आ, मतलब टोटल जीरो वैल्यूज होनी चाहिए जो नल नहीं है। तो देखो कंपनी में देखेंगे यहाँ पे तो चार वैल्यूज हैं, जीरो से ज्यादा है वो हो गया। थ्रेशोल्ड का मतलब होता है वो वैल्यू या उससे अधिक। समझ रहे हो? इसको अगर मैं अच्छे से समझाना चाहूँ तो कि n values will not be null, इसको मैं एक तरीके से लिखता हूँ greater than equal to n. अब समझ में आएगा तुमको। तो देखो सबसे पहले मैं बात करता हूँ थ्री की। देखो थ्रेशोल्ड की वैल्यू थ्री है, थ्री या थ्री से ज्यादा नल वैल्यूज नहीं होनी चाहिए एक कॉलम में। तो तुम देखो कंपनी में चार है जो तीन से बड़ा है तो ये आ गया। एज में चार है वैल्यूज ट्वेंटी वन जो नल नहीं है तो वो आ गया। हेडक्वार्टर्स में तीन है जो कि तीन के इक्वल ही है या इक्वल या ग्रेटर देन, राइट, तो ये आ गया। पर यहाँ पे नेटवर्थ क्यों नहीं आया? क्योंकि यहाँ पे दो ही है और दो तीन से छोटा है। वैसे ही तुम देखोगे फाउंडर में जीरो है जो कि तीन से छोटा है, तो, तो भी वो यहाँ पे नहीं आया, उसको डिलीट कर दिया उसने। अब बात करते हैं इसकी, यहाँ पे टू है। अब देखो कंपनी में चार है, चार तो दो से अधिक है, एज चार है, चार से चार तो दो से अधिक है। ये चार वैल्यूज क्या है जो नल नहीं है। नेटवर्थ में दो है, दो ऐसी वैल्यूज हैं जो नल नहीं है, तो क्या होगा, ये डाल देगा। वैसे ही हेडक्वार्टर्स में तीन है, तीन दो से अधिक है, तो क्या होगा, डाल देगा। अब जीरो में आते हैं जिसमें डाउट आ रहा है, तो जीरो या जीरो से अधिक नल वैल्यूज होनी चाहिए, नहीं होनी चाहिए, मतलब ऐसी वैल्यूज जो नल नहीं है वो होनी चाहिए, ठीक है। ये थोड़ा ट्रिकी है। तो देखो कंपनी में क्या है, चार है, चार ऐसी वैल्यूज हैं जो नल नहीं है, जो जीरो से बड़ा है तो ये आ गया। एज में चार वैल्यूज हैं जो जीरो से बड़ा है तो वो आ गया। नेटवर्थ में दो ऐसी वैल्यू हैं तीन सौ और वन पॉइंट थ्री जो नल नहीं है, जो जीरो से बड़ा है तो वो आ गया। फाउंडर में जीरो है, ऐसी कोई भी वैल्यू नहीं है जो नल नहीं है, तो क्या होगा, जीरो इक्वल टू जीरो, तो ये आ गया। हेडक्वार्टर्स में क्या होगा, तीन वैल्यूज हैं, यूनाइटेड स्टेट्स, इंडिया, इंडिया, तो क्या होगा, ये जीरो से अधिक है, तीन, तो वो आ गया। अब समझ में आया
Yes sir.
Himanshi?
Yes sir.
ठीक है, तो ये आया, आ, ये हमें पता चला कि थ्रेशोल्ड वैल्यू क्या होता है। अब बात करते हैं हम सबसेट। तो हमने क्या बोला कि अब तो हम क्या है, एक्सिस को अगर हम लोग जीरो कर रहे हैं या वन कर रहे हैं तो वो सारे कॉलम में से उड़ा दे रहा था। अभी हम बोल रहे हैं कि देखो ये क्या करता है, null values from this column is only remove. तो देखो जब हम एक्सिस इक्वल टू जीरो कर रहे थे क्या हो रहा था, ये पूरी की पूरी वैल्यूज हटा रहा था। ये देखो यहाँ पे ये सारी की सारी वैल्यूज हटा दिया। हम चाहते हैं कि हेडक्वार्टर्स वाली चीज, मतलब हेडक्वार्टर में जो नल वैल्यू है वही वाला रो हटाओ। एक्सिस इक्वल टू जीरो क्या होता है, रो होता है। तो हेडक्वार्टर में नल वैल्यू कहाँ पे आ रही है, फर्स्ट में आ रही है, तो वो फर्स्ट हटा दिया, बाकी जीरो टू थ्री ये तीनों वहां पे डाल दिया। समझ पा रहे हो? मान लो मैं हेडक्वार्टर्स की जगह फाउंडर डालता तो सभी हटा देता, क्योंकि सारे में नल वैल्यूज हैं। मान लो नेटवर्थ डालता तो क्या होता, वन और टू हटा देता और जीरो थ्री दे देता। समझ पा रहे हो? तो ये समझ में आया कि सबसेट क्या कर रहा है?
Yes sir.
Himanshi?
Yes sir.
Okay, तो अब हम समझ गए कि सबसेट क्या कर रहा है। अब इन प्लेस के बारे में मैंने तुम्हें बताया ही था, हम क्या करते हैं, df equal to df dot drop N A करते थे ना, क्योंकि क्या ये वैल्यूज चेंज नहीं करेगा डीएफ की, तो हम इन प्लेस को अगर ट्रू कर देंगे तो वो करने की जरूरत नहीं है। इसको मैं थोड़ा अच्छे से बता देता हूँ। देखो आ, एक और स्लाइड ले लेते हैं। हाँ, तो ये इन प्लेस के लिए, इन प्लेस में क्या है कि मान लो मेरे पास ये है एज के लिए, ओके, और मैंने क्या किया, डॉट ड्रॉप एन ए, और यहाँ पे मैंने डाल दिया एक्सेस इक्वल टू वन, ठीक है। तो क्या होगा, ये मेरे को प्रिंट करके तो देगा, बट बाद में जब मैं सिर्फ डीएफ देखूंगा ना तो ये चेंज मेरे को नजर नहीं आएगा, है ना। तो मुझे क्या करना पड़ेगा, मुझे इसको ऐसे करना पड़ेगा, सब्सटीट्यूट करना पड़ेगा। तो ये इक्वल टू this मुझे ऐसा लिखना पड़ेगा। तो ये ना लिखने के बजाय तुम क्या करो, यहाँ पे लिख दो, यहाँ पे तुम लिख दो in place equal to true. तो ये क्या करेगा, ये मेरे को ये करने की जरूरत नहीं अब, तुम ये चीज मुझे करने की जरूरत नहीं, मैं बस ये लिखूंगा, मतलब मैं बस ये लिखूंगा, मुझे ये करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। ये हमने पहले भी देख रखा है, ठीक है। ये ये क्लियर है?
Yes sir.
Okay, तो अब हमने बता दिया कि भैया df dot drop N A क्या होता है, एक्सेस समझ में आ गया, हाउ समझ में आ गया, थ्रेशोल्ड क्या होता है वो आ गया, सबसेट क्या होता है वो आ गया, इन प्लेस क्या होता है वो आ गया।
Yes sir.
ये तुम सब यूज, ये सारी चीजें एक साथ मिलाकर तुम यूज कर सकते हो। कोई भी रो में तुम्हें कोई भी कॉलम में डिलीट करना है, सबसेट में डाल दो। तुम कोई भी मान लो थ्रेशोल्ड वैल्यू बतानी है कि भैया इतनी वैल्यूज होनी चाहिए, तो थ्रेशोल्ड में डाल दो, समझ रहे हो। तो ये सबको यूज करके तुम कुछ भी कर सकते हो, कहीं से भी तुम डिलीट कर सकते हो, ठीक है।
अब मैं थोड़ा बात करता हूँ मिसिंग डेटा की। चलो मैं तुम लोग को पाँच मिनट का ब्रेक दे देता हूँ, ठीक है? तुम लोग पानी वानी पी लो, मैं फिर मिसिंग डेटा हैंडलिंग से शुरुआत करते हैं, ठीक है? फाइव मिनट्स का ब्रेक।
Yes sir.